नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम पढ़ते हैं Competition Community के कॉम्पिटिटिव साइंस सीरीज में एक अगले महत्वपूर्ण लेक्चर को, और आज हम कवर करने वाले हैं भारत का जो हिस्टोरिक मिशन है चंद्रयान 3, उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण फैक्ट्स रिलेटेड एमसीक्यूज को। और ये एमसीक्यू डेफिनेटली आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। पैरेलली हमने इसमें आदित्य एल वन पॉइंट को भी इसको कवर किया हुआ है। आदित्य एल वन मिशन में भी कुछ ऐसी बातें हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो हमने उसे एमसीक्यू के फॉर्म में आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। आइए देखते हैं इस महत्वपूर्ण पार्ट को। एक ऐसा important sentence like India is on the moon, यानी कि भारत अब क्या है, मून पर पहुंच चुका है। दुनिया का चौथा ऐसा देश बन चुका है जो मून पे लैंडिंग किया है, और दुनिया का पहला ऐसा देश है जो मून के साउथ पोल पर लैंडिंग किया है। ये हमारे लिए एक सबसे बड़ी बात है कि दुनिया के हम पहले ऐसे देश हैं कि चंद्रमा के साउथ पोल पर हम लैंडिंग किए हैं। तो आइए देखते हैं इससे रिलेटेड महत्वपूर्ण एमसीक्यू कॉम्पिटिटिव साइंस, जिसमें कि हम जनरल साइंस, एनवायरनमेंट, टेक्नोलॉजी की चीजों को कवर करते हैं। तो डायरेक्टली मैं आता हूं एमसीक्यूज पर। कुछ बातें हैं जो आपको इस चंद्रयान मिशन 3 से रिलेटेड चीजें हैं जो उसको हमको आपको कवर करनी है। पैरेलली हम यहाँ पर आदित्य एल वन मिशन की भी कुछ बातों को यहाँ पर एमसीक्यू फॉर्मेट में देखेंगे। तो डायरेक्टली आते हैं फर्स्ट एमसीक्यू, चंद्रयान 3 से संबंधित सही कथन है। यहां पर देखते हैं यूएसए, रूस और चीन के साथ चंद्रमा पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला भारत दुनिया का चौथा देश है, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला भारत दुनिया का प्रथम देश है, ये भी हमने डिस्कस किया, ये भी बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है। नाउ चंद्रमा के, के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने के लिए रूस का लूना 25 मिशन को भी भेजा गया था, यस, ये भी करेक्ट है। तो ऑल ऑफ द एबव, इसका आंसर क्या है, ऑल ऑफ द एबव। ये पॉइंट याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 2, चंद्रयान 3 को किस उपग्रह प्रक्षेपण यान से लॉन्च किया गया था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। तो P S L V C twenty five, G S L V mark two या L V M three M four. याद रखना लॉन्चिंग व्हीकल मार्क थ्री एम फोर, एम फोर से ही चंद्रयान 3 को लॉन्च किया गया था। इसके एम वन पार्ट से चंद्रयान 2 को लॉन्च किया गया था। इसका पुराना नाम आपको मैं बताऊं तो क्या है, G S L V mark three है।
जीएसएलवी मार्क थ्री को अब रीनेम करके उसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया है, लॉन्चिंग व्हीकल मार्क थ्री। और ये एम फोर जो है वो M one, M two, M three, M four इस प्रकार उसकी सीरीज है। तो एम वन से क्या है, चंद्रयान टू लॉन्च किया गया था और एम फोर से क्या है आपका चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया था। ठीक है, ये बातें ध्यान रखना। चौदह जुलाई को हमने लॉन्च किया था और तेईस अगस्त को हमने वहां पर सफलतापूर्वक लैंडिंग किया है। ठीक है, now come to the next question. Chandrayaan three को किस उपग्रह कक्षा में भेजा गया था, यानी कि सैटेलाइट के कौन से ऑर्बिट में भेजा गया था? हम बात करते हैं there are different type of orbits, जिसमें हम बात करते हैं अलग-अलग ऑर्बिट, जैसे low earth orbit, medium earth orbit और हाई अर्थ ऑर्बिट होते हैं। निम्न भूकक्षा, मध्य भूकक्षा, उच्च भूकक्षा होती है। अभी एलईओ की भी बहुत सारे टाइप्स हो सकते हैं, एलईओ के बहुत सारे टाइप्स हो सकते हैं, उसी पर एमईओ के भी टाइप्स हो सकते हैं। हम इस ऑर्बिट वाली चीजों पर डायरेक्टली आंसर्स पर आते हैं। देखो ये बात याद रखना कि एक ऐसा ऑर्बिट होता है, जैसे जीएसओ जो है, किसका, किसका सेक्टर है, जीएसओ जो है आपका, जिसमें कि जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट, जिसे इसकी हाइट जो होती है थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर होती है। जीटीओ जिसमें क्या होता है कि इसका जैसे कोई अर्थ है तो इसका एक नियरेस्ट पॉइंट होता है, एक फारदेस्ट पॉइंट होता है, इस प्रकार। तो हम कहते हैं नियरेस्ट पॉइंट और फारदेस्ट पॉइंट को एपोजी और पेरिजी कह देते हैं। तो ये जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट बिल्कुल जब भी इंटरप्लेनेटरी मिशन होगा, अंतर्ग्रही मिशन होगा, ऑलवेज हमेशा ही जीटीओ में ही लॉन्च किया जाएगा। ये पॉइंट याद रखना। तो आंसर बिल्कुल जीटीओ है, ये कंसेप्ट को याद रखना। इंटरप्लेनेटरी मिशन हुआ, अंतर्ग्रही मिशन हुआ तो उसे जीटीओ में ही बाय डिफॉल्ट उसे लॉन्च किया जाएगा, याद रखना। और जीईओ एक्चुअल में जियो सिंक्रोनस इक्वेटोरियल ऑर्बिट है, है ना, वो इसका आंसर नहीं है, पोलर ऑर्बिट एलईओ का पार्ट है। तो आंसर इज बी, है ना। इसका हिंदी नाम अगर मैं कहूं तो भू जियो सिंक्रोनस कहा जाए स्थानांतरण कक्षा, भूतुल्यकालिक स्थानांतरण कक्षा उसका आंसर है। नेक्स्ट सुमेलित है, इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर विक्रम साराभाई। आपको पता है इससे पहले इसरो का जब फाउंडेशन रखा जा रहा था, इनकोस्पार, इनकोस्पार के प्रथम जो समिति के जो चेयरमैन थे, है ना, वहां पर भी वो डॉक्टर विक्रम साराभाई आए थे। इसमें पंडित नेहरू का एस्पिरेशन था और यहां पर बात करते हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई का विजन था, और इसके बेस पर क्या है, यहां पर इनकोस्पार का गठन किया गया था और बाद में भ-, पंद्रह अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को इसरो का गठन हुआ और डॉक्टर विक्रम साराभाई प्रथम चेयरमैन बने। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष को है टेंथ नंबर के हैं एस सोमनाथ साहब है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। मंगलयान के दौरान इसरो के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर के राधाकृष्णन थे, ये बातें भी क्लियर है। दो हज़ार तीन तेरह में छोड़ा, छोड़े थे, हमने लॉन्चिंग किया था, दो हज़ार चौदह में हमने वहां पर मार्स के ऑर्बिट में हमारा ऑर्बिटर को हमने एंटर करवाया था। ठीक है, ये बात याद रखना। तो इसमें तीनों चीजें सही है, तो उपरोक्त सभी डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित है। चंद्रयान थ्री लॉन्चिंग कब हुई थी? 14 जुलाई 2023 को, हिस्टोरिक डेट है, डोंट फॉरगेट। चंद्रयान थ्री लैंडिंग है, सेकंड जो है लैंडिंग है। अगर हम बात करेंगे चंद्रयान थ्री लैंडिंग क्या है, 23 अगस्त 2023 को हमने इसे लैंडिंग किया था सक्सेसफुली, है ना, ये बात याद रखना, 40 दिन को यात्रा के बाद। और आदित्य एल वन की लॉन्चिंग रिसेंट में 2 सितंबर 2023 को इसको किया गया है और इसमें भी सही चीजें हैं, तो उपरोक्त सभी डी, ठीक है। Next one, Aditya L one mission में कौन सा लॉन्चर प्रयोग किया गया था, ये पॉइंट भी याद रखना। आदित्य एल वन जो है एक्चुअल में पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल से लॉन्च किया गया था, उस व्हीकल से, तो P S L V C fifty seven इसका करेक्ट आंसर है first. G S L V mark two, L B M, M three ये वगैरह नहीं है, first is the right answer. Next one, यहां पर अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सुमेलित है चंद्रयान थ्री पैलोड लैंडर और विक्रम। चंद्रयान थ्री में जो पैलोड होते हैं, मतलब किसी भी सैटेलाइट की उसकी कार्य प्रणाली को ज्यादा एनहेंस करने के लिए, बढ़ाने के लिए जो भी एक्स्ट्रा जो है उसमें इंस्ट्रूमेंट लगते हैं, उन सबको हम एक कॉमन वर्ड में पैलोड कह देते हैं। तो चंद्रयान थ्री का पैलोड का नाम क्या है, जो लैंडर है उसका नाम विक्रम है, और जो यहाँ पर जो वहां पर रोबोट जिसमें लगा हुआ है, रोवर है जिसका नाम प्रज्ञान है, है ना, और उसमें एक प्रोपल्सन मॉडल लगा हुआ था, है ना। तो ये तीन चीजें भेजी गई थी, इसमें क्या नहीं भेजा गया था, ऑर्बिटर नहीं भेजा गया था, ठीक है। ऑर्बिट मतलब मून के चारों तरफ ऑर्बिट में चक्कर लगाने वाला ऑर्बिटर, चूंकि चंद्रयान टू का हमारा ऑलरेडी फंक्शनल है। तो चंद्रयान थ्री में ओवरऑल क्या है, सात पैलोड भेजे गए थे। तो सात पैलोड में देखते हैं लैंडर में है राम्भा, चेस्ट और इल्सा। इसका आगे फुल फॉर्म में बता दूंगा, है ना, राम्भा, चेस्ट और इल्सा। सिमिलरली आप बात करते हैं रोवर, रोवर प्रज्ञान, इसमें एपीएक्सएस और एलआईबीएस, ये एलआईबीएस की मदद से ही हम अभी वर्तमान में, अभी जब ये सेशन बन रहा है उस दौरान हम ओवरऑल आठ ऐसे एलिमेंट की खोज कर चुके हैं, कहां पर, चंद्रयान थ्री में, इंक्लूडिंग ऑक्सीजन, हाइड्रोजन की खोज चल रही है, लेकिन वाटर के क्रिस्टल्स हैं तो ऑब्वियसली वहां हाइड्रोजन भी होगा, क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके ही तो पानी बनाते हैं, ये बात याद रखना। साउथ पोल में इसे खोजा जा रहा है। नेक्स्ट, चंद्रयान थ्री का जो प्रोपल्शन मॉडल है उसमें जो चीज लगा हुआ है, जो इंस्ट्रूमेंट लगा है उसका नाम है शेप, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं तीन, दो, पांच और एक छह और एक सातवां है एरे, है ना, एरे ये जो है आपका सातवां जो है पैलोड है। इस प्रकार इन सब चीजों को आपको याद रखना है, ठीक है। L R A, L R A मतलब laser retro reflector, laser retro reflector, ये जो है एल आर ए जो है उसका जो है लास्ट वाला जो है आपका लाइक कहना चाहिए एक पेलोड है। तो ओवरऑल ये सात पेलोड का नाम याद रखना। तो इसका आंसर भी करेक्ट है सभी, तो उपरोक्त सभी। नेक्स्ट वन, चंद्रमा पर किन तत्वों की खोज की गई है? तो चंद्रमा पर किन तत्वों की खोज की गई है? ओवरऑल आठ तत्वों की खोज की गई है, जिसमें हम बात करते हैं जैसे कि ये तीन एलिमेंट वो आपको ध्यान रखना है। पृथ्वी पर भी सबसे ज्यादा पाए जाने वाले तीन एलिमेंट में यही है, एल्यूमिनियम, कैल्शियम और आयरन। सबसे ज्यादा पाए जाने वाले एलिमेंट की के में ये तीनों प्रमुख रूप से आते हैं। तो ऐसा मून पे भी खोजा जा चुका है। इसके अलावा वहाँ सल्फर, क्रिश-, अ, क्रोमियम और टाइटेनियम की भी पुष्टि हो चुकी है। ये सब किसने बनाया है? एल आई बी एस ने। ये वाला है, ये जो एल आई बी एस है ना, इसी की मदद से ही ये खोजा गया है। इस एल आई बी एस का फुल फॉर्म भी जरूर याद रखना, laser induce breakdown spectroscope. Laser induce breakdown spectroscope, इसकी मदद से तत्वों की खोज की गई है। ये बात याद रखना। कितने तत्व हो चुके हैं? आठ तत्व हो चुके हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, तीन ये हो गए, तीन ये हो गए, और वहाँ ऑक्सीजन, सिलिकॉन और मैग्नीज की भी खोज हो गई है। तो यहाँ पर याद रखना तीन तीन छह तीन नौ हो रहा है, तो सल्फर के बारे में अभी बहुत कुछ पुष्टि होना और बाकी है। तो टिल डेट तक हम तीन तीन छह दो आठ कह सकते हैं, लेकिन सल्फर और हाइड्रोजन भी हंड्रेड परसेंट मिल ही जाना है, बस उसको हमको पुष्टि करना बाकी है, ये बस याद रखना। तो इस प्रकार हम कहेंगे उपरोक्त सभी। नेक्स्ट वन, चंद्रयान थ्री मिशन का कुल बजट है, ये तो भी याद रखना छह सौ पंद्रह करोड़ है। दस हजार करोड़ जो है गगनयान का मिशन का प्रोजेक्ट का टोटल, अ, जो है बजट है, और नौ सौ अठहत्तर करोड़ चंद्रयान टू का था, और ये छह सौ पंद्रह करोड़ जो है, आ, कहते हैं कि क्या चंद्रयान थ्री का है, पाँच सौ करोड़, पाँच सौ चार करोड़ समथिंग अराउंड हमारा किसका था, मंगलयान मिशन का था। नेक्स्ट वन, सुमेलित है, चंद्रयान थ्री, अ, वन का है दो हज़ार आठ में P S L V C eleven ये लॉन्चर की मदद से लॉन्च किया गया था, बिल्कुल करेक्ट है। चंद्रयान टू जो है दो हज़ार उन्नीस में इसे लॉन्च किया गया था, और उस समय के सिवन साहब कौन थे, इसरो के चेयरमैन थे, और G S L V mark three M one से इसे लॉन्च किया गया था, ये भी करेक्ट है। और चंद्रयान थ्री दो हज़ार तेईस में चौदह जुलाई को लॉन्च किए थे, तेईस अगस्त को पहुँचा था, तो L V M three, L V M मतलब launching vehicle mark three M four, M four जैसे ये एम वन है तो एम टू, एम थ्री और इस प्रकार ये एम फोर, तो यहाँ पर इसकी मदद से लॉन्च किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस समय एस सोमनाथ साहब इसरो के चेयरमैन है। चंद्रयान वन के समय कौन थे, जी माधवन नायर साहब थे, ठीक है। तो उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट वन, चंद्रमा से संबंधित सही कथन है, पृथ्वी का चौदह दिन बराबर चंद्रमा का एक दिन, fourteen earth day is equal to one lunar day, ये याद रखना। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है क्योंकि वहाँ पर वायु का जो है, जो पलायन वेग है वो क्या है, पृथ्वी के पलायन वेग से काफी कम है, ठीक है, यानी कि वो एस्केप वेलोसिटी कहा जाता है, तो ये काफी कम है, अराउंड 2.4, अ, किलोमीटर पर आवर के आसपास है। तो यहाँ पर याद रखना कि ये चंद्रमा पर देयर इज नो एटमॉस्फेयर, मतलब वायु वहाँ से ऊपर चली जाती है, ठीक है। जैसे कि 9.8 मीटर पर सेकेंड कोई भी चीजें ऊपर से नीचे गिरेगी तो ये क्या है, ग्रेविटी एक्सेलरेशन है, और इससे अगर इसकी वैल्यू ज्यादा होगी किसकी, हमारे जो है एस्केप वेलोसिटी की, तो ऑब्वियसली यहाँ पर वायुमंडल होगा। लेकिन चंद्रमा पर इसकी वैल्यू से क्या है, वहाँ पर कहा जाए उसका जो एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू काफी कम है, इस कारण जो है वहाँ पर, अ, लाइक वायुमंडल नहीं है, मतलब वायु जो है ऊपर पलायन कर जाती है। चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी के मान का 1/6 भाग है, ये बात भी याद रखना। ओवरऑल कहा जाए उपरोक्त सभी है, ठीक है। Next one, Aditya L one mission से संबंधित सही कथन है, सूर्य का अध्ययन करने वाला भारत का प्रथम सोलर ऑब्जर्वेटरी मिशन है, बिल्कुल करेक्ट है। लैग्रेंज पॉइंट जो पृथ्वी और चंद्रमा के बीच, पृथ्वी और सूर्य के बीच की, बीच का जो स्थान होता है, हम कहते हैं कि ओवरऑल जो पाँच ऐसे पॉइंट्स हैं उसमें क्या है, एल वन पॉइंट को लैग्रेजियन पॉइंट कहा जाता है, जो एक साइंटिस्ट के नाम पर लैग्रेजियन पॉइंट के, के नाम पर वो जाना जाता है, ठीक है। तो लैग्रेंज पॉइंट बिंदु के चारों ओर हेलो कक्षा में स्थापित किया गया है, किया जाएगा नहीं, किया जा चुका है, ठीक है, इट इज ऑलरेडी डन, किया गया कह सकते हो, ठीक है। और लॉन्चिंग डेट था 2 सितंबर 2023, मिशन अवधि 5 वर्षों की होगी। तो लॉन्चिंग डेट के 4 महीने में क्या है, ये वहाँ पर 4 मंथ में कहाँ पर पहुंचेगा, उस एल वन पॉइंट यानी लैग्रेजियन पॉइंट पर पहुंचेगा, जो पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर डिस्टेंस है, उसका दूरी है। ये बात याद रखना, जो एक ऐसा पॉइंट है कि अगर सोलर एक्लिप्स भी हो, अगर सूर्य ग्रहण भी हो, तो आसानी से उस जगह पर बिना कोई डिस्टर्बेंस के सीधा उसे देखा जा सकेगा। तो अगले 5 वर्षों तक हमारा जो सूर्ययान या फिर कह दिया जाए आदित्य एल वन मिशन है, वो काम करने वाला है। इज इट क्लियर? सभी क्लियर हुआ? तो उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट वन, यहाँ पर बात करते हैं इसरो के भविष्य के अभियान क्या है। इसरो के फ्यूचर के जो मिशंस हैं, लुपेक्स लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन, ये भी है बिल्कुल लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन। अगला जो हमारा चंद्रयान 4 भी हम लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। तो लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन याद रखना फ्यूचर का प्रोजेक्ट है। एक्सरे पोलारीमीटर जो है, पोलारीमेट्रिक जो है सैटेलाइट एक्सपोसैट, ये भी हम लॉन्च करने वाले हैं। ये सब इसरो की वेबसाइट से लिए गए कंटेंट है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। निशार, नासा इसरो है ना, हम कह सकते हैं सिंथेटिक अपर्चर रडार, ये भी क्या है, नासा और इसरो का एक जॉइंट मिशन है, तो ये याद रखना निसार भी हम फ्यूचर में लॉन्च करने वाले हैं। तो उपरोक्त सभी। इसके अलावा मिशन वीनस यानी शुक्रयान, इसके अलावा चंद्रयान फोर एंड गगनयान, ये भी क्या है, फ्यूचर के प्रोजेक्ट हैं और 2033 तक हम अपना खुद का स्पेस स्टेशन बनाने की ओर अग्रसर हैं। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल हो सकते हैं। बाकी हम इसके अलावा पहले भी चीजें डिस्कस कर चुके हैं भाई। यहां पर एक छोटा सा आपको बताना चाहूंगा, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके फंक्शंस मैं बता देता हूं जो एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। जैसे लैंडर पेलोड में राम्भा, चेस्ट और इल्सा की बात किए थे, तो यहां पर हम इनके फुल फॉर्म भी देखेंगे, इनके फंक्शंस भी देखेंगे। तो लैंडर में क्या कहेंगे, राम्भा, चेस्ट और इल्सा। उसी प्रकार रोवर में बात करते हैं एपीएक्सएस, एलआईबीएस, इसी की मदद से हम एलिमेंट की खोज कर रहे हैं और ये शेप जो है रिलेटेड है प्रोपल्शन मॉड्यूल से। तो आइए देखते हैं इसके फुल फॉर्म। जैसे कि हम बात करते हैं एलआईबीएस और एपीएक्सएस और शेप की बात करते हैं पहले। ये किनों किस एलआईबीएस और एपीएक्सएस किसका पार्ट है? देखो एलआईबीएस और एपीएक्सएस जो है किसका है, रोवर का पार्ट है, और शेप जो है आपका प्रोपल्शन मॉड्यूल का पार्ट है। तो लेजर इंड्यूस ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोप ये क्या है, रासायनिक संरचना वहां का, वहां की जो रॉक स्ट्रक्चर है उसका अनुमान लगाना होता है, ये उसका मेन काम है। और तत्वों की खोज और एलिमेंट्स की खोज यही किया है। ठीक है, नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन बात करते हैं alpha particle x-ray spectrometer. Alpha particle x-ray spectrometer जो है वहां पर बहुत सारे एलिमेंट की खोज करने में ये भी मदद करेगा with the help of LIBS। और ये दोनों रोवर पे हैं, रोवर वहां मून की धरती पर क्या कर रहा है, वहां पर उसको स्टडी करने का प्रयास कर रहा है, उसके रॉक को, उसके सॉइल्स को। ठीक है, तो ये दोनों की मदद से ही हम करेंगे, लेकिन बेसिकली सबसे ज्यादा डायरेक्टली यूज करेगा, डायरेक्टली जो तत्वों की खोज किया है वो एलआईबीएस है, बट इसकी मदद भी ली गई है। शेप, शेप का क्या काम क्या है कि इसका फुल फॉर्म है spectropolarimetry of habitable planet earth. जब ये क्या करेगा, ये सीधा कम्युनिकेशन डेवलप करने के लिए मदद करेगा। जैसे हम पृथ्वी से उस पर डायरेक्ट कैसे, अ, कनेक्ट हो सकेंगे, तो रोवर इंफॉर्मेशन को लैंडर को देगा, लैंडर जो है आईएसडीएन सेंटर जो हमारा बेंगलुरु है, जो इसरो का एक सेंटर है, वहां पर सीधा इंफॉर्मेशन को भेजेगा। ठीक है, तो इस प्रकार ये कम्युनिकेशन का जो है तरीका है। ठीक है, इसकी मदद से हम यहां पर भेजते हैं। नाउ यहां पर हम बात करेंगे लाइक राम्भा, तो राम्भा के बारे में, चेस्ट के बारे में भी, इसके भी फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं भाई। तो रेडियो एनाटॉमी ऑफ, यहां पर बात करेंगे radio anatomy of moon, moon bound hypersensitive ionosphere. I repeat, radio anatomy of moon, moon bound hypersensitive, hypersensitive ionosphere and atmosphere. ठीक है, आइनोस्फीयर एंड एटमॉस्फेयर, ये राम्भा का फुल फॉर्म है, जो सूर्य से आने वाली प्लाज्मा किरणों के घनत्व और मात्रा और उसके बदलाव की जांच करेगा। ठीक है, दूसरा आता है चेस्ट।
तो चेस्ट जो है याद रखना वो मून की धरती पर जो भी टेम्परेचर होगा उसको जो है यहां पर उसको एक्सपेरिमेंट करेगा। चंद्र सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट यहां पर लिखा भी हुआ है, ठीक है, ये बात याद रखना, ठीक है। ये चेस्ट का फुल फॉर्म है और इल्सा का फुल फॉर्म है instrument of lunar seismic activity. यहां पे मून पर जो मून क्वेक आएगा यानी कि वो धरती हिलेगी मून की, तो उस केस में वहां पर उसे स्टडी करने का काम करेगा। और एरे के बारे में बताया था, laser retro reflector L R A, laser retro reflector जो चांद के डायनामिक्स को समझने का प्रयास करेगा। और ये बातें आप लोग को ध्यान रखनी है, ये एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल है, ठीक है। जो फ्यूचर के प्रोजेक्ट है ये आपको जिसको मैंने डिस्कस किया, this is the future project. और जब हम बात करेंगे आदित्य एल वन के बारे में तो यहां पर मैंने जो बताया हुआ तो वही पॉइंट्स यहां पर मेंशन किए गए हैं। तो जो दो सितंबर को ऑलरेडी लॉन्च किया जा चुका है श्रीहरिकोटा सतीश धवन सेंटर से। नाउ कि हम जो लैग्रेजियन पॉइंट है, देखो पृथ्वी, ये हमारी पृथ्वी, ये सूर्य है, बीच में हम देख रहे हैं कि हमारा जो है आदित्य एल वन है। तो आदित्य एल वन एक्चुअल में ये सूर्य ही, ये पृथ्वी है, हम ये पृथ्वी है। तो यहां पर जो एल वन से लेकर एल फाइव तक पांच पॉइंट्स हैं, इसी आप बात करेंगे ये एल वन पॉइंट को ही लैग्रेजियन पॉइंट कहा जाता है, जो डायरेक्टली सूर्य को जो है स्टडी करेगा, ठीक है। एक छोटा सा सेशन आज हमने कवर किया, बट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.